दूस्तों आप लोगों के points से कि sir कुछ internship लेके आई है फिर से तो 45 days की internship में लेके आगे हूँ building construction पर और एक offer के साथ आपके लिए लेके आगे हूँ government certified training ये रहेगी 100 seat इसमें रहने वाली है आपकी new batch start होने वाला है तो इसमें क्यों जरूरी है और offer क्या है क्या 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 आपको पढ़ाए जाएगा complete detail में आपको देता हूँ थोड़ा था time आपका लूँगा अगर आप सोच रहो आगर आप एक student हो तो आपके काफी काम की ये रहती है तो अगर हम बात करें देखो बच्चों को job नहीं मिल रही skill वहाँ demand होती है जैसे field पर जाओगे degree और diploma matter नहीं करता है तो EICT ने क्योंकि सब college क्या है slavers क्या है EICT के according है तो EICT भी कहता है कि अपने degree और diploma के दोराओं आपको internship करनी करनी है जो आपको side से relate करती है practical knowledge skill जो side पर चाहिए होती है वो बताता है तो यही है तो job इसी करण ही हमें मिलती है कि हमें skill का पता नहीं था lack of guidance पहले guidance नहीं होती थी आज तो चलो मैं आपको guide कर रहा हूंग internship करो यहां जो करो software knowledge जुरूरी है practical knowledge confidence तो उसके बाद आप job easily पा सकते हो eligible कोन होता है इस internship के लिए college के student, fresher, working professional, diploma वाले, b.tech वाले, m.tech वाले, side engineer, contractor, owner सब इसके लिए eligible हो जाते है 45 दिन का schedule क्या रहेगा आपको सिखाय क्या जाने वाला है drawing reading फिर पहले दिन, दूसरे दिन drawing reading structure और architectural drawing sequence क्या होता है construction का वो आपको बताया जाएगा फिर चोथे दिन भी इसी के pre sequence क्या होता है और construction के दोरान फिर बार winding schedule का introduction होगा फिर foundation की BBS होगई, column की BBS, beam की BBS, slab की BBS, state case की BBS, फिर excavation के बारे में बताया जाएगा, फिर PCC के बारे में बताया जाएगा, footing के बारे में बताया जाएगा, plinth beam की RCC होगई, फिर substructure form work होगई, फिर जो substructure form work, फिर column का form work, beam का form work, slab का form work, इनकी measurement कैसे की जाती है वो बढ़ाए जाएगा कॉलों की RCC, स्लैब RCC फिर हम बात करें ब्रिक वर्क के बारे में आपको बताने वाले हैं फिर आपको प्लास्टर के बारे में उसकी मेजरमेंट कैसे करते हैं P.O.P की मेजरमेंट, फिर कॉर्णिश मेजरमेंट पुर्टी की मेजरमेंट, बॉल पेंड मेजरमेंट कैसे होती है B.O.Q कैसे बनाते हैं, S.O.R. होगे Plumbing और Sanitation का, Conductor के Billing कितने डाइप के Bill होते हैं, फिर Assignment आपको दी जाएंगी तो ये सब चीज़ी आपको सिखाई जाने वाली है Lifetime validity रहने वाली है ये सब कुछ आपको मिलने वाला है रेल टाइम प्रजेक्ट पे उस लगनिंग आपकी रहेगी Certificate कुछ ऐसा आपको मिलने वाला है सामने Certificate रहेगे, इलकी हल्प से भी आप सिखोगे तो 45 डेज की internship रहने वाली है तीन दिन का offer ये रहने वाला है और ये सिर्फ आपको 1,999 में मिलने वाली है 10,000 इसका actual price 80% off के लिए रखा गया है तो जल्दी चाके apply करने हैं मैं description में link डालता हूँ आप app को download करिए और इसको कर लीजे काफी अच्छा मोगा है, काफी चीज़े सीखने को आपको मिलने वाली है